नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology की और एक वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे harmful effects of beer, harmful effects of drinking beer, side effects of drinking beer. Beer पीने की हार्मफुल इफेक्ट क्या है? बहुत सारे हैं। बेनिफिशियल इफेक्ट तो आपको बहुत जगह मिलेंगे क्या, what are the benefits of drinking beer और समथिंग। मगर देखो, अल्कोहल कंजम्पशन हर वक्त हानिकारक ही होता है। लोग कहेंगे कि यार कुछ कुछ बेनिफिट्स आपको दिखाने की कोशिश होगा कि beer के कुछ बेनिफिट्स है, ये वाइन की कुछ बेनिफिट्स है, ज़रूर हैं, मगर वो तब होता है जब उसको आप एज ए मेडिसिन यूज़ कर रहे हो एक लिमिटेड अमाउंट में। मगर लोग क्या करेंगे, उसको ज़्यादा मात्रा में यूज़ करेंगे, इंटॉक्सिकेशन के तौर पे यूज़ करेंगे, तो वहाँ पर वो कम मात्रा में ना यूज़ करने पर ये सारे प्रॉब्लम आपको होंगे। कैसे प्रॉब्लम होंगे? पहले चीज़, इंक्रीज रिस्क ऑफ डायबिटीज़। ज़्यादा मात्रा में अगर आप ज़्यादा मात्रा में ले रहे हो, कौन सी चीज़ ले रहे हो, अगर आप ज़्यादा मात्रा में beer पी रहे हो तो उससे क्या होगा, आपके डायबिटीज़ के रिस्क बढ़ जाएगा। क्यों बढ़ेगा? क्योंकि इसमें it's a very high calorie drink, beer बहुत हाई कैलोरी ड्रिंक होता है, क्योंकि उसमें जो अल्कोहल होता है वो जाके शुगर में कन्वर्ट होता है, और कन्वर्ट होने के बाद लीवर को बहुत ज़्यादा काम करना पड़ता है। शरीर का जो लीवर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट एक ऑर्गन है, लीवर बहुत ज़्यादा काम करता है कि वो अल्कोहल को ब्रेक करे शुगर में और शुगर को फिर यूटिलाइज करे। मतलब वो ग्लाइकोजन के तौर पे ग्लूकोज को स्टोर करता है, फिर ग्लाइकोजन को ब्रेक करके ग्लूकोज बना के शरीर में ब्लड में स्प्रेड करता है। तो बहुत सारा एक्स्ट्रा काम लीवर को करना पड़ता है। और यहाँ पर देखो इतना कैलोरी होता है beer में कि उसमें ऑटोमेटिकली आपके वेट गेन तो होगा, इसके साथ साथ शुगर कंटेंट बॉडी का बढ़ जाएगा, उससे आपको डायबिटीज़ हो सकता है। अगर आपके फैमिली हिस्ट्री में डायबिटीज़ बहुत कॉमन है और अगर आपकी एज 35 क्रॉस कर रहा है, आप beer ज़्यादा पी रहे हो, तो आपकी चांस है कि 80% चांस, 90% चांस आपको फ्यूचर में डायबिटीज़ होगा, अगर आपकी एच बी वन सी ठीक ठाक नहीं है, मेटाबॉलिक रेट ठीक ठाक नहीं है तो। अब उसके बाद देखें वेट गेन, दूसरा side effect of drinking beer, दूसरा harmful effects of drinking beer. Weight gain obviously क्यों? क्योंकि beer में ज़्यादा कैलोरी होता है। मैंने आपको कहा कि वो शुगर बनता है, उसके बाद कॉम्प्लेक्स शुगर है, कार्बोहाइड्रेट, पॉलीसेकेराइड, जो पॉलीसेकेराइड यहाँ पर बन रहा है वो होता है यहाँ पर ग्लाइकोजन, फिर उसके बाद ग्लाइकोजन को तोड़कर ग्लूकोज बना के ब्लड में ट्रांसफ़र किया जाता है। तो वो सारी चीज़ लीवर करता है। तो ग्लूकोज ज़्यादा मात्रा में आएगा, मतलब एनर्जी बॉडी में ज़्यादा एनर्जी, बॉडी में ज़्यादा चीज़ें, तो वहाँ पर स्टोर करके फैट की तरह स्टोर करके वो विजर जो, जो फैट यहाँ पर आएगा वो कहाँ पर आएगा, एडिपोज टिश्यू। यहाँ पे जो पिक्चर आप देख रहे हो, यहाँ पर एडिपोज टिश्यू जहाँ पे दिखा रहा है ना, वहीं पे एडिपोज टिश्यू रहता है। इसके कारण पहली दफ़ा अगर कोई इंसान ऐसे धीरे धीरे वेट गेन करता है तो वेट गेन वहीं पे दिखाई देता है, क्योंकि वहाँ पे फैट ड्रॉप डिपॉजिट होता है बॉडी के, क्योंकि वहाँ पे एडिपोज टिश्यू है येलो कलर का जहाँ पे फैट डिपॉजिट होता है। तो इस हिसाब से वेट गेन बढ़ना तय है beer ज़्यादा पीने से।
अब उसके साथ साथ क्या होता है, डिहाइड्रेशन। देखो beer में भी, beer के नेचुरल एक and I mean diuretic function होता है। डायूरेटिक का मतलब होता है बॉडी में से ज़्यादा पानी बाहर निकालना। और ये आप देखेंगे भी, अगर beer आप पीते हो तो आप देखोगे कि एक, एक बॉटल beer पी लिया, दो बॉटल पी लिया, तो बहुत ज़्यादा यूरिनेशन होता है। आपको लगता है कि हाँ यूरिन बहुत सफ़ेद यूरिन आ रहा है, यूरिनेशन ज़्यादा हो रहा है, तो यहाँ पर बॉडी से ज़्यादा पानी निकल रहा है। तो बॉडी से ज़्यादा पानी निकलेगा तो बॉडी के इंटरनल जो आ, सारे के सारे जो सेल्स हैं वो डिहाइड्रेट कर जाएगा, उसमें पानी कम हो जाएगा। इसके कारण अगर beer आप पी रहे हो तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको पानी भी पीना चाहिए, क्योंकि पानी की बैलेंस शरीर में बना रहना बहुत ज़रूरी है। अदरवाइज़ पानी की लॉस होगा, डिहाइड्रेशन होगा, और डिहाइड्रेशन होने के कारण आपकी किडनी में ज़्यादा प्रेशर आएगा और उसके कारण किडनी फेल होने की चांसेस होता है। अब उसके बाद बात करते हैं इंक्रीज्ड हाइपरटेंशन। beer के ज़्यादा पीने के कारण ब्लड प्रेशर भी बढ़ सकता है। और ये चीज़ देखा गया है कि बहुत से लोगों में जहाँ पे ब्लड प्रेशर जिनका थोड़ा बहुत हाई साइड में ही रहता है, उनमें beer पीने से ब्लड प्रेशर और बढ़ जाता है। उसके साथ साथ बात करते हैं ग्लूटेन इनसेंसिटिविटी। हालांकि सब इंसान में ये चीज़ नहीं होता है। देखो beer बनता है हॉप्स, मॉल्ट्स, उसके साथ साथ बार्ली। ये जो बार्ली होता है, बार्ली में ग्लूटेन रहता है, तो बार्ली से beer बनेगा तो उसमें ग्लूटेन रहेगा। अगर आपकी इंटेस्टाइन ग्लूटेन से सेंसिटिव हो तो वो ग्लूटेन आने के कारण एलर्जेटिक रिएक्शन हो सकता है। तो वहाँ पर इंटेस्टिनल जो विली, जहाँ से खाना जो एब्जॉर्ब होने की जो स्ट्रक्चर्स होते हैं, उनमें देखिए आप बदलाव नज़र आएगा आपको। ये बदलाव होता है, ये बदलाव होने के कारण डाइजेशन एब्जॉर्प्शन ठीक से नहीं होगा। आप खाना तो खाएंगे मगर वो एब्जॉर्ब बॉडी में ठीक से नहीं होगा, न्यूट्रिशनल एब्जॉर्प्शन कम हो जाएगा, इनडाइजेशन भी होगा। और इसके कारण ये कभी कभार तो आपके इंटेस्टाइन को ऐसे इन्फ्लुएंस करता है, एलर्जेटिक रिएक्शन करता है कि वहाँ अंदर सूजन हो जाता है, लाल स्ट्रक्चर हो जाता है, घाव जैसा हो सकता है, जिसको हम बोलते हैं क्रॉन्स डिजीज, सीलिएक डिजीज। ठीक है, ये सारे अलग अलग प्रकार के डिजीज आपको हो सकता है, जिसको लोग पहले तो I B S, I B D ऐसे अलग अलग नाम से हम जानते हैं। तो ये सारे गैस्ट्रोइंटेस्टिनल बीमारी होने के चांसेस आपको बढ़ जाएगा। और फाइनली डाइजेशन प्रॉब्लम तो रहेंगे ही, क्योंकि ज़्यादा अगर आप beer पी रहे हो और एम्प्टी स्टमक कभी भी कोई अल्कोहल नहीं पीना चाहिए, लिख लेना, खाली पेट अल्कोहल नहीं पीना चाहिए, कोई भी अल्कोहल नहीं पीना चाहिए, इवन not beer. अगर पाँच परसेंट में भी है वहाँ पर अल्कोहल, फिर भी नहीं पीना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, आ, आ, वहाँ पे एसिडिटी ज़्यादा कॉज करता है, क्योंकि जब भी ये स्टमक में आएगा तो एसिड रिलीज़ करना स्टमक बढ़ा देता है। तो स्टमक जब एसिड रिलीज़ ज़्यादा करेगा तो एसिड ऊपर भी आ सकता है। सो वहाँ पर जब एसिड ऊपर आएगा तो हार्ट बर्न होगा, वहाँ पे एसिड ज़्यादा मात्रा में अगर कभी ऊपर आ गया तो वहाँ पे अल्सर भी हो सकता है। तो अल्सर अगर हो गया, घाव अगर हो गया तो ठीक होने में टाइम लगेगा। तो इसके लिए लिमिटेड अमाउंट में पिए, और कभी अगर ज़्यादा पीना है तो वहाँ पे पहले एंटासिड ले लें ताकि एसिड ज़्यादा प्रोड्यूस ना हो पाए।
और इसके साथ साथ ये किडनी का कुछ प्रॉब्लम रहता है, किडनी इसको कोशिश करता है कि किडनी ज़्यादा मात्रा में ब्लड को फिल्टर करें और पानी को भी रिटेन करें, मगर यहाँ पर ज़्यादा मात्रा में beer पीने से डायूरेटिक जो फीचर है उसे नॉर्मल जो हार्मोन बॉडी में होता है एंटी डायूरेटिक हार्मोन, जो क्या करता है ब्लड में और बॉडी में पानी को रिटेन करने में ज़्यादा मदद करते हैं, वो काम नहीं कर पाता क्योंकि उसको का, उसकी काम को ब्लॉक करता है, प्रिवेंट करता है ये अल्कोहल। तो इसके कारण भी लीवर डैमेज होने की चांसेस बढ़ता है, ठीक है। तो ये सारे चीज़ हो गया बियर्स की साइड इफेक्ट। तो अगर आप beer पीते हो तो उसका साइड इफेक्ट यही है, harmful effect of beer. Video अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.